यार GTA games में जितने फीचर होते हैं वो शायद और किसी गेम में नहीं होते। जैसे गाड़ी भी चला लो, गन भी चला लो, प्लेन उड़ा लो और खाना भी खा लो। ऐसे में कितने फीचर ऐसे भी होते हैं जो कि बहुत ही बेसिक हैं लेकिन फिर भी गेम में नहीं होते। जैसे टैंक पे बैठ के उसे चलाने का फीचर दे सकते हो, तो क्या सिंपल पानी में तैरने का फीचर नहीं दे सकते? आज मैं ऐसे ही 5 गेम्स के बारे में बात करने वाला हूँ जो कि बहुत ही बेसिक है लेकिन GTA games में नहीं मिलते। तो चलो फटाफट से लाइक का बटन दबा दो, हम वीडियो को शुरू करते हैं। तो नंबर 5 पे मैंने रखा है GTA 5 के प्रोटैगनिस्ट को। यार वो भाग सकते हैं, कूद सकते हैं, बिल्डिंग पे चढ़ सकते हैं, लेकिन क्राउच नहीं कर सकते। जब भी हम क्राउच करते हैं तो वो थोड़ा सा झुकते हैं और कैमरा उनके पास चला जाता है। भाई झुकना है तो पूरा झुको ना, ऐसा भी क्या हो गया। इनको देख के ऐसा लगता है कि जैसे कोई बूढ़े लोग हैं और आसानी से चल नहीं सकते, उनके घुटनों में दर्द रहता होगा। आप वाइस सिटी में देखोगे तो करेक्टर पूरा नीचे बैठ जाता है, लेकिन GTA 5 में बस थोड़ा सा झुकता है। अगर रॉकस्टार की बात की जाए तो उनका कभी भी कोई रिस्पॉन्स आया नहीं है इस बात पे, उन्होंने कभी कोई कारण बताया नहीं है, तो हम भी नहीं बता सकते यार क्या कारण रहा होगा। लेकिन यार अगर मैं अनुमान लगाऊं तो शायद रॉकस्टार वाले कुछ नया ट्राई करना चाहते होंगे, इसलिए उन्होंने पूरा झुकाने के बजाय बंदे को थोड़ा सा झुकाया। हम GTA games में हमेशा स्विम करना चाहते हैं। पहली बात तो ये फीचर सबको अच्छा लगता है और पानी के अंदर बहुत सारी मिस्ट्रीज होती हैं जिनको हम जानना चाहते हैं। अब GTA Vice City का पानी बहुत क्लीन था, जिसके कारण जो भी उसके अंदर सीक्रेट थे जैसे UFO वगैरह वो साफ दिखते थे। अब GTA 4 में तैरने का ऑप्शन तो है लेकिन डाइव करने का ऑप्शन नहीं है, और ये देखने में बहुत ज्यादा अजीब लगता है यार। अगर तैर सकते हो तो डाइव क्यों नहीं कर सकते? ऐसे में GTA 4 में बहुत सारे सीक्रेट होंगे जो कि अभी तक एक्सप्लोर नहीं हुए। अब हैरानी की बात यह है कि GTA San Andreas में पानी के नीचे जाने का ऑप्शन था, लेकिन यार GTA 4 में नहीं है। और इसका कारण यार ये हो सकता है कि रॉकस्टार ने गेम को छोटा रखने के लिए ऐसा किया हो, क्योंकि अगर वो पानी के नीचे की दुनिया बनाते तो गेम का साइज और बड़ा हो जाता। अब जो थर्ड नंबर पे मैंने फीचर रखा है वो आपको नहीं पता होगा, क्योंकि यार आपने कभी ये ट्राई नहीं किया होगा या फिर सोचा भी नहीं होगा। अब बात यह है कि GTA San Andreas में CJ सीढ़ियां नहीं चढ़ सकता। यार ये तो इतना सिंपल फीचर है कि हर कोई शौक हो जाएगा और कहेगा रॉकस्टार ये क्या मजाक है, अगर गेम में खाना खा सकते हैं, मोटे हो सकते हैं, मसल बना सकते हैं, तो फिर भाई सीढ़ियां क्यों नहीं चढ़ सकते? वैसे तो इस गेम में हमें दीवार पर चढ़ने का ऑप्शन दिया था, लेकिन सीढ़ियां चढ़ने का ऑप्शन इसमें नहीं दिया गया। वैसे तो कुछ मोड्स का यूज करके आप ये काम कर सकते हो, लेकिन यार उसमें इतना मजा नहीं आता। जो चीज ओरिजिनल है वो तो ओरिजिनल ही है भाई। चलो यार माना सीजे सीढ़ियां नहीं चढ़ सकता, लेकिन पानी में स्विम तो कर सकता है। लेकिन यार GTA Vice City में टॉमी तो वो भी नहीं कर सकता। यार सोचो 80s के टाइम का सबसे बड़ा गैंगस्टर तैर नहीं सकता। आप जैसे ही पानी में जाओगे उसके बाद थोड़ी देर में आप हॉस्पिटल पहुंच जाओगे। वैसे तो चलो हम मान जाते यार उस टाइम टेक्नोलॉजी की कमी थी इसलिए ये फीचर नहीं डाला गया, लेकिन रॉकस्टार का तो बहुत अजीब जवाब आया इस पे। उन्होंने कहा वाइस सिटी के पानी में शार्क्स हैं।
इसके कारण टॉमी स्विम नहीं कर सकता। और वाइस सिटी स्टोरीज में तो आप स्विम कर सकते हो, और वो तो वाइस सिटी से पहले की कहानी है। उस टाइम वाइस सिटी में शार्क्स नहीं थी क्या? वैसे तो यार मेन रीजन यही रहा होगा कि उस टाइम टेक्नोलॉजी की कमी थी, इसलिए रॉकस्टार ने इतना ध्यान नहीं दिया इस चीज पे। और फर्स्ट फीचर सुन के तो आप शौक ही हो जाओगे, और वो ये है कि GTA 3 का मेन कैरेक्टर क्लाउड बोल ही नहीं सकता। हाँ यार, शायद आपने इसको नोटिस नहीं किया होगा क्योंकि GTA 3 के सिनेमैटिक्स वेल डिजाइंड हैं और उसमें कैरेक्टर्स के बोलने या ना बोलने का पता ही नहीं लगता। अब इसको लेके लोग अपनी ही थ्योरीज बनाते रहते हैं। कुछ कहते हैं कि कैटलीना ने उसके गले में गोली मारी थी इसलिए वो गूंगा हो गया, लेकिन यार ये तो बहुत ही गलत रीजन है क्योंकि GTA San Andreas में भी क्लाउड आता है और CJ उस टाइम उसे म्यूट बुलाता है। अगर आपको नहीं पता तो बता दूं कि GTA San Andreas की स्टोरी GTA 3 के पहले की है और उसमें भी बहुत कम टाइम के लिए क्लाउड आता है और CJ उसे म्यूट बुलाता है क्योंकि वो बोलता नहीं है। और GTA इसका रीजन देता है कि उस टाइम पे ये गेम बनाना बहुत ही बड़ी बात थी और टेक्नोलॉजी की लिमिटेशन भी थी, इसलिए उन्होंने क्लाउड पे इतना ध्यान नहीं दिया। और यार ये तो सही बात है क्योंकि उस टाइम पे इतनी बड़ी सिटी बनाना, वो भी 3D में, बहुत ही बड़ी बात थी। तो दोस्तों बस यही था आज के वीडियो में। वीडियो को लाइक कर दो, सब्सक्राइब कर दो चैनल को, कमेंट करके बताओ क्या अच्छा लगा वीडियो में और क्या नहीं अच्छा लगा। वीडियो को दोस्तों के साथ जरूर शेयर करना और मैं मिलता हूँ आपसे अगले वीडियो में। गुड।